कि अधिये कोई उसमें कोई किसी ने आपती तो नहीं लगाई है अधिये कोई किसी प्रकार की कोई उसमें आपती नहीं लगाई है लेकपाल को रुपया कितने बार दिया है लोगाई है लोगाई है इस वज़े से दिया आपका पक्का विश्मास है कि आजकारी बगर पैसा के काम नहीं करते हैं कुछ लोगाई चार साल बीट गए अब लाप चार साल नहीं कि इसके दूर्ड फूंग दिया होगाई सभी का स्वागत है आप सभी देखने हैं आपका अपना इटूब चनल अगतार पलपल छोटी बड़ी जानकारी हम आपको दिखा रहे हैं यह जो तस्वीरें आपको देख रही है यह पत्पत्नी की है और यह जनपत्थ शीतापुर के ठाना ठान गाउं की ग्राम पंचायद जरिया गाउं की है जहां पर मैं ख़ड़ा हूँ पूरी घटना से हम रूबरू कराते हैं कुछ इनको किसी राज अपने उत्तरदाइत फूरी तरफी से निर्भान नहीं कर रहे हैं क्या नाम है आपका आपका पद्रूरी इकाएं आपको नाम पर चांप के नाम ख़रिदने और फिर तबिख भुसुर्ण फेर्ग्षरलय सहें किसी जमीन शेहां शे छोटे राजपूत्न की पिता क्या नाम हैं के गोकरन चोटे राजपूत पुत्र गोकरन की तुमने जमीन खरीदी थी दस विशुवा कितने वर्ष पहले खरीदा था सन 2016 में बैनामा कराई ठेक कहा रोड के किनारे है कि खेते ठेक आप क्या समस्या है कि हम खोले दिनिया का रोपया रिल एक पाल के हैं शक्ते मांगा था तब प्र दिए अपने आप मांगा खर्चा लेए के काम कॉई सरकारी खमस्यानी करते नहीं हुआ कि भींट्वाच के काम कोई सरकारी कमस्यानी करते है पैसनक गरीभ이고 अभर Central sausage खत्या उन्हा है तो हम सोजन की रुपया पुरान होता है लेकपाल कौन है अमित मार शुकला है अच्छा उनको रुपया आपने दिया है अच्छा सुरवाद में जब बैनामा क्राया तब आपने 600 रुपया दिया है तब हम फिर रहन है रुपया दिये के बावजूद रुपया हम कहन के लिएक पास है हमारी इंदखाब तुम जेवरिया लिए लिए और कोई के दई दिया है अब हमने अपने पिट्रोल की हमसे ले लौब है दे तो जब तुमने पहले पैसा उसको दिया था चसो तो उसके बाद रहो साल दो साल कम के अपने पैसा दुबारा कैसे दे दिया कि मतलब यह बात वह बातवाद बात है तो आप ने उनके उच अदकारियों से शिकायत नहीं कि उनके बाप होते हैं यह आपने क्यों नहीं किया जब इतनी समस्या थी क्या कहीं से आप गलत थे क्या आपने राजस्व में पुरा स्टाम्प लगाया होगा पूरा खर्चा दिया होगा आपको रशीद मिली होगी फिर आपका जब वो करमचारी उसका दैट बनता है ये कार करे और जब नहीं किया तो आपको उसके आपके साथ उसने दुर्बिवार किया कुछ किया पैसा लेने के बाद भी काम नहीं किया चार साल बीट गए आज और फिर उसकी सिकायत आप ने उसके सम्मंदित विभागी विभाग आलादकारीयों से क्यों नहीं कि आपकरेंगे कि नहीं करेंगे आपकर यह हो आच्छा तो उसने तुम्हारी जमिन की दाखिल खारीज नहीं कि अब जैसा कि आप लोगों ने देखा किस कदर से आज भी के बयान के अंसार आज चार साल हो गया चक्कर काट रहा है पत्पतनी और अभी तक लेखपाल ने उसके दाखिल खारिज नहीं की है आप ये आलम है इस हिसाब से इतनी प्रकार से जुम्मेदारी के पर अपनी शाजिंदा है आप देख सकते हैं कि किस कदर से अमित लेखपाल नसीरपुर देवरिया थाना थान गाउं का कारनामा है जो कि चार साल से अंदाजा लगा सकते हैं कि एक माह दो माह हफ्ताक भर के लिए आदमी पास टाइम नहरा समच्चा रही नहीं हुआ जबकि नियम होता है सरकार का निरधारित के इतने दिन में दाखिल खारिज हो जा चाहिए लेकिन चार साल बीच जाने के बावजोद भी अमित शुक्रा लेकपाल के दौरा आज तक दाखिल खारिज नहीं की गई है पीडित काफी ठक हार चुका है मजबूर होकर के मीडिया का सहारा लेना पर रहा है और सहच ही सुभाव में और एक मानवता के हिसाब से उ शिकायत करने की बात कही है लेकिन बात यूंहीं खात्म नहीं होती कि किस कदर से अपने चंद पैसों कमाने के चकर में आज भी जुमेदारी का पूरी तरीके से इस भाज़वा सरकार में भी जो है निभा नहीं रहे हैं और काफी भैस्त अचार के आकंठ में डूबे वह य पाला नसीर पुर्दिवरिया लेकपाल का है आप देख सकते हैं ये तर्मामला है